भारती टीम में होगी गबर की वापस, बीसीसाई ने बनाया खास प्लान, शिकर धवन बन सकते हैं कपतान, तो क्या एक खबर बता दें आपको? भारती क्रिकेट टीम के गबर यानि शिकरदवन एक बार फिर धाडने को तयार है रिपोर्ट्स के मताविद शिकरदवन को BCCI फिर से टीम इंडिया में शामिल करने जा रही है वो भी कप्तान बना कर BCCI इस धागड बले बाच को चीन में होने वाले एशियन गेम्स के लिए इंडिया बी टीम का कप्तान बना सकती है समचार के मताविश शिकरदवन जल्द एशियन गेम में टीम इंडिया बी की कप्तानी करते हुए देखे जा सकते है दर असल 23 सितंबर से 8 अक्टुम्बर तक चीन के हैंग दू में एशियन गेम्स 2023 का आयोजन होने वाला है और इस टूर्णामेंट में क्रिकेट की वापसी हुई है और इसके लिए BCCI ने महिला और पुरुष टीम को टूर्णामेंट में उतारने का प्लान बनाया है खराब फोर्म के चलते धवन पिछले साल दिसंबर से भारती वन्डे टीम से बाहरे उसके बाद इस भूमिका में युवा सलामी बल्लेबाद शुबमन गिल आये हैं धवन ने इस साल अभी तक किसी भी प्रारूप में भारत के लिए नहीं खिला है हाला कि यहां पहली बार नहीं होगा जब धवन भारती टीम का नेतरत्व कर सकते हैं बाए हाथ के सलामी बल्लेबाद ने पिछले साल तीन मेचे की वन्डे सिरिज में नुजिलेंड के खिलाफ टीम की कफ्तानी की थी और 2021 में शिरिलंका के खिलाफ वन्डे और टी 20 आई दोनों में टीम का नेतरत्व भी किया था तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या शिकर धवन को कफ्तान बनाना चाहिए या फिर नहीं कमेंड बोक्स में जरूर बताना